हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे YouTube channel Monika's Indian kitchen में। आज हम बनाएंगे khish. तो आइए शुरू करते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जब भी गाय अपने बेबी को जन्म देती है उसके बाद जो पहला दूध निकालते हैं उससे khish बनता है। ये गाय का पहला दूध है। खीस गाय या भैंस के पहले दूध से ही बनाई जाती है। हम खीस चूल्हे पर बनाएंगे। तो देखिए इसमें आग जला देते हैं। अब दूध के पतीले को हम चूल्हे पर रख देते हैं। आज हम अपने गांव आए हुए हैं। यहाँ हमारी गाय ने एक प्यारे से बछड़े को जन्म दिया है। तो गाय के पहले दूध से हम खीस बना रहे हैं। ये दूध बहुत ज़्यादा गाढ़ा होता है। इस दूध में हमें गाय ने जितना दूध दिया उसका 3 गुना पानी डालना होता है। ये देखिए दूध अभी भी कितना गाढ़ा है। अभी हम इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड कर देंगे। अब दूध को हमें कंटिन्यू चलाते रहना है, नहीं तो ये नीचे लग जाएगा। अभी हम दूध में एक उबाल आने देंगे। और ये जो दूध होता है इसे फाड़ने की ज़रूरत नहीं होती, ये खुद ही फट जाता है। देखिए चूल्हे में आग कितनी अच्छे से जल रही है। ये बहुत जल्दी बन जाएगा। यही चीज़ अगर हम गैस पे बनाएं तो बहुत ज़्यादा टाइम लेती है, लेकिन अगर हम इसे चूल्हे पे बनाएं तो ये बहुत फटाफट हो जाता है। देखिए अब दूध में उबाल आना शुरू हो गया है। इसको हमें कंटिन्यूसली चलाते ही रहना है क्योंकि दूध बहुत ज़्यादा गाढ़ा है, नहीं तो नीचे लग के स्मेल हो जाती है। तो हमें इसे लगातार चलाते ही रहना है। तो देखिए इसमें मीठे के लिए मैं यहाँ पर गुड़ इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आपके पास गुड़ नहीं है तो आप चीनी भी डाल सकते हो, लेकिन गुड़ से ज़्यादा स्वाद आता है। इस तरह से मैं इसमें सारा गुड़ धीरे धीरे ऐड कर दूँगी और इसको लगातार चलाते रहना है, चलाना बंद नहीं करना है।
मीठा आप टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ मेरे चूल्हे की आग थोड़ी बुझ गई है। अब एक फूकने की सहायता से मैं उसमें फूंक मारकर उसकी आग को जला दूँगी। ये देखिए अब हमारी khish बनकर तैयारी है, लेकिन अभी हमें इसे और ज़्यादा पकाना है। पकाते हुए हमें इसे कंटिन्यू चलाते रहना है ताकि ये धीरे धीरे पकती रहे और नीचे लगे भी ना। हाँ, मैंने khish बनाने की आपको पूरी वीडियो दिखाई है, एक भी कट इसमें नहीं लगाया है। ये खाने में टेस्टी तो है ही, साथ ही हेल्दी भी बहुत ज़्यादा होता है। इसको खाने से आंखों की रोशनी बढ़ती है और सेहत के लिए भी ये बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। Khish तैयार हो गई है। बस अभी हम इसे थोड़ा सा और पकाते रहेंगे ताकि टेस्ट और ज़्यादा बढ़ जाए। ये जितना पकता है उतना ही इसका टेस्ट बढ़ता है। इसे पकाने के लिए देखो बिल्कुल भी ज़्यादा सामानों की ज़रूरत नहीं पड़ी, केवल दूध और गुड़, इन दो चीज़ों से ये इतना टेस्टी लगता है कि आप इसे एक बार खाएंगे तो बार बार खाएंगे। हमारे चूल्हे की आंच बुझ चुकी है। अब हम इसमें थोड़ी सी लकड़ी डालकर इसकी आंच को बढ़ा देते हैं। तो देखिए इसका कलर कितना बढ़िया आया है और खुशबू भी इसमें बहुत बढ़िया आ रही है। अब ये पूरी तरह पक चुकी है। अब हम इसे नीचे उतार लेते हैं। तो देखिए हमारा khish बनकर बिल्कुल रेडी है। अब हम सबसे पहले गाय के लिए इसमें से एक कटोरी khish निकाल लेंगे। आज भी हमारे गांव में जब भी कोई चीज़ बनती है तो सबसे पहले गाय को दी जाती है।
अब ये खाने के लिए बिल्कुल रेडी है और अब हम इसे सर्व कर देते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.